Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाने जा रहे हैं mango banana mix shake. तो ये देखिए कितना टेस्टी बना हुआ है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी है, क्योंकि हमने इसे घर में बनाया हुआ है। ये देखिए कितना टेस्टी है और कितना हेल्दी। अगर आप बाहर का पिएंगे तो टेस्टी तो रहता है, लेकिन हेल्दी नहीं रहता है। तो हम घर पर इसे बनाकर आसानी से रेडी कर सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो mango लिए हुए हैं और पांच बनाना लिए हुए हैं। आप चाहें तो mango या बनाना का अलग-अलग भी बना सकते हैं। तो हमने दोनों को मिक्स करके बनाया हुआ है। और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लेने हैं और चीनी आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। तो ये देखिए हमने यहाँ पर आइस क्यूब लिया है। तो हमने आम और बनाना दोनों को फ्रिज में रख दिया था, तो ये ठंडे हैं। ये देखिए, और बनाना का कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो सबसे पहले हम इसे छील लेंगे। देखिए इस तरीके से छील कर हमें ऐसे छोटे-छोटे पीसेस कट कर लेने हैं। इसके बाद हमें मिक्सी का जार लेना है। ये देखिए इसमें हम ये पीसेस को डाल देंगे इस तरीके से। और थोड़े से आम को हमने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है, इससे हम गार्निश करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमने सारे पीसेस को इसमें डाल लिया है। अब हम इसमें दूध डालेंगे। तो हमने इतने में दो गिलास दूध लिया हुआ है। आप अपने हिसाब से दूध ले सकते हैं, आपको कितना थिक या पतला चाहिए जूस उस हिसाब से आप ले सकते हैं। और चीनी आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। हमने आइस क्यूब यहाँ पर सिर्फ तीन लिया हुआ है, क्योंकि आम और केला दोनों ठंडे हैं और दूध भी ठंडा है, क्योंकि हमने इसे फ्रिज में रखा हुआ था। तो ये देखिए हमने इसे गार्निश कर लिया है। हमने इसका मतलब सेक बनाकर रेडी कर लिया है। तो ये देखिए यहाँ पर अब हम गार्निश करेंगे। गार्निश करने के लिए हमने ये ग्लास ले लिए हैं। ये देखिए अब इसमें हम इसको डाल देंगे। पूरा ग्लास हमने यहाँ पर भर दिया है। ये देखिए ये दूसरा ग्लास भी, तो दोनों गिलास को हमने अच्छे से सेक से भर लिया है। अब इसे हम गार्निश कर देंगे कटे हुए mango पीसेस से। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से गार्निश कर लिया है। अब इसमें हम कटे हुए ड्राई फ्रूट्स को डालेंगे, इससे गार्निश करेंगे। इस तरीके से आप गार्निश के लिए पिस्ता भी ले सकते हैं या आइसक्रीम भी ले सकते हैं। तो ये देखिए हमने यहाँ पर ये रूह अफ़ज़ा लिया हुआ है। अगर आपके पास है तो आप इसे गार्निश कर दीजिए, नहीं है तो इसके बिना भी आप इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, टेस्टी और हेल्दी हमारा mango banana shake बनकर रेडी हो गया है। मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ये देखिए ताकि ऐसी वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ, आपको तुरंत हमारी वीडियो आपके पास पहुँचे। तो ये देखिए, बहुत ही टेस्टी बन गया है। आप इसे बाज़ार से पिएँगे तो महँगा भी पड़ता है और टेस्टी तो लगता है, लेकिन हेल्दी नहीं रहता है। तो हम थोड़े से आम और केले में ही पूरे परिवार के लिए बना सकते हैं mango shake टेस्टी और हेल्दी। ये देखिए। Thank you for watching.